Hello everyone, welcome again to learn with Etiman. आज का वीडियो जो कि शिक्षक भर्ती परीक्षा लेवल वन और level-2 के विद्यार्थियों के लिए रहेगा, जहां पर आपको पता है कि छियानवे हज़ार अभ्यर्थियों को बोर्ड के द्वारा documentverification के लिए बुलाया जाएगा और ये सब जिला स्तर पर होने वाला है। तो यहाँ जो बोर्ड ने जो भी दिशा निर्देश जारी किए हैं आपके फॉर्म भरने के लिए, वो सब आपको जानना जरूरी है। एक एक पॉइंट को आप ध्यान से पढ़ेंगे, आपका समय जो है वो इसमें लगेगा और आप लोग सबसे पहले दिशा निर्देशों को पढ़ेंगे, बाद में आप आवेदन पत्र भरें। क्योंकि जिस तरीके से आप लोग कमेंट करते हैं कि हमारे जो है ये मिस्टेक हो गई है, हमने जो है नाम गलत भर दिया है, हमने परसेंटेज गलत भर दी है, हमारे जो है वो पिता का नाम हमने गलत कर दिया है, ठीक है, कोई भी जो है प्रॉब्लम ना हो आगे चल के, क्योंकि ये जो है वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण फॉर्म रहेगा। इसके बाद जो है वो आपकी जो है वो नौकरी लगेगी, तो यहाँ पर कोई गलती ना करें, ऐसा ना करें कि वो गलती जो है वो आपको बहुत भारी पड़े। तो वीडियो जो है वो यदि थोड़ा सा लंबा होता है तब भी कोई बात नहीं, आप एक और दो दिन, ठीक है, एक या दो दिन जो है वो केवल दिशा निर्देशों को पढ़ेंगे, फॉर्म को बाद में भरेंगे, ठीक है। और आपको पता है कि जो विस्तृत आवेदन का जो लिंक है वह एक्टिव हो चुका है, लेकिन कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम फिर भी आ रही है, तो वो भी जो है बोर्ड के द्वारा जो है वो सही हो जाएगी और जैसे ही सही हो जाएगी आप लोग जो है वह आवेदन करना प्रारंभ कर देंगे। लेकिन आप लोग कम से कम दो तीन दिन का वेट ज़रूर करें, अभी आपके पास समय है, क्योंकि तीस जून तक जो है वो आप लोग फॉर्म भर सकेंगे, ठीक है। इक्कीस जून से स्टार्ट है और तीस जून तक भरेंगे, तो समय है, कोई भी गलती नहीं करेंगे, पहले दिशा निर्देशों को समझेंगे। ये जो प्रेस विज्ञप्ति है यह बीस जून की है, जिसमें ये बताया गया था कि लेवल वन और level-2 की जो परीक्षा है किस समय हुई है, ठीक है, संशोधित वर्गीकरण जो जारी किया गया उसके बाद जो है वो रिजल्ट आउट हुआ। यहाँ पर देखो, दस्तावेज सत्यापन हेतु सूचीबद्ध अभ्यर्थी विस्तृत आवेदन पत्र दिनांक इक्कीस से तीस जून, ठीक है, तो अभी आपके पास समय है इक्कीस से तीस जून तक जो है वो आप ऑनलाइन भरेंगे, ऑफलाइन नहीं भरा जाएगा, ऑनलाइन ही भरा जाएगा, ये दिमाग में आपके रहना चाहिए। दस्तावेज सत्यापन का शुल्क भी ऑनलाइन जमा होगा, ठीक है। आप लोगों का जो डीवी का जो आपका विस्तृत आवेदन पत्र जो आएगा वो आप लोग ऑनलाइन भरेंगे और जो सौ रुपये लगेगा आपका वह भी ऑनलाइन ही जमा होगा। उक्त विस्तृत आवेदन को भरने के लिए अभ्यर्थी को अपनी एस एस ओ I D पर जाकर, रिक्रूटमेंट पोर्टल पर जाकर, माई रिक्रूटमेंट, उसके बाद डिटेल्ड फॉर्म कम स्क्रूटिनी पर जाकर संबंधित भर्ती के नाम के लिंक के सामने अप्लाई नाव पर जाकर विस्तृत आवेदन पत्र भर सौ रुपये शुल्क जमा कराएँ। ठीक है, बिल्कुल इसी तरीके से आप लोग करना है। यदि आपको नहीं आता है तो आप लोग किसी की हेल्प लें जो कि कंप्यूटर की नॉलेज रखता हो, नहीं तो आप ई मित्र के पास जाकर जो है ये सारे काम करेंगे, क्योंकि गलती नहीं करनी है। ठीक है, सबसे पहले क्या करना है, एस एस ओ I D पर जाकर रिक्रूटमेंट पोर्टल पर जाना है। उसके बाद आपको दिखाई देगा माई रिक्रूटमेंट, उस पर जाना है। फिर डिटेल्ड फॉर्म जो आएगा वहाँ पर जाके आप लिंक पर जाके अप्लाई करोगे। ठीक है, उसके बाद सौ रुपये का यहाँ पर आपको शुल्क देना होगा। तो फॉर्म जो है भरने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट या दिशा निर्देश जो है वो क्या जारी किए गए हैं, चलिए अब हम उसे देख लेते हैं। तो बोर्ड के द्वारा जो है बच्चों को आवश्यक निर्देश दिए गए हैं, इनको आप ध्यान से पढ़ेंगे। यदि एक दो लाइन जो है वो मैं छोड़ भी देती हूँ तो आप लोग वीडियो को पॉज करके एक एक लाइन को ध्यान से पढ़ लेंगे। मैंने आपको बताया एक दो दिन अगर आपके इसको अच्छे से समझने में लग जाएं तो कोई बात नहीं, ठीक है, कुछ भी ना छोड़ें, ये आपकी नौकरी का सवाल है। सबसे पहले जो है वो आवेदन पत्र शुल्क जो है वो सौ रुपये रहेगा, ऑनलाइन भरा जाएगा, ये मैंने आपको बता दिया है। और जो भी सूचना और निर्देश जो है यदि इनका अनुपालन नहीं करेगा बच्चा तो है आवेदन पत्र जो है अस्वीकृत भी कर दिया जाएगा। ठीक है, कोई भी जो आवश्यक कॉलम जो है वो आप खाली नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि ऐसा लगेगा कि आवेदन पत्र जो है वह पूरा नहीं है और यह मानकर जो है इसको रद्द कर दिया जाएगा। ठीक है, तो जो आवश्यक कॉलम हैं जैसे कि अगर जो क्वालिफिकेशन है, ठीक है, तो क्वालिफिकेशन जो मांगी गई है, जो आपने पहले फॉर्म जिसका भरा है, लेवल वन का भरा है तो लेवल वन के अकॉर्डिंग, level-2 का भरा है तो level-2 के अकॉर्डिंग, जितने भी कॉलम हैं वो आप भरेंगे। प्रमाण पत्र की अगर बात करें तो जो शैक्षणिक और आयु संबंधी, जाति संबंधी और वैवाहिक स्थिति, भूतपूर्व सैनिक, उत्कृष्ट खिलाड़ी संबंधी जो प्रमाण पत्र हैं आप लोगों के, तो वह आप आवेदन पत्र के साथ में ही जो है संलग्न करेंगे। नहीं तो जो भी आपको प्रॉफिट मिलना है, चाहे वह जाति प्रमाण पत्र का हो, ठीक है, चाहे वह ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का हो, तो वह आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा यदि आप आवेदन पत्र के साथ में संलग्न नहीं करेंगे। तो इनकी जो है वो आप लोगों को स्वप्रमाणित प्रतियां, स्वप्रमाणित यानी कि जो भी आप फोटोकॉपी कराएंगे अपने प्रमाण पत्र की, फोटोकॉपी के ऊपर जो है वह आप अपना साइन करेंगे तो वह स्वप्रमाणित मानी जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट देखो, योग्यता संबंधी प्रमाण पत्र आपको अपनी शैक्षणिक तकनीकी योग्यता की अंक तालिकाओं के साथ साथ जो है वो प्रमाण पत्र यानी कि मार्कशीट के साथ में जो प्रमाण पत्र उपाधियों की स्वयं हस्ताक्षरित प्रतिलिपियां भेजनी होंगी। तो यहाँ ओरिजिनल नहीं भेजना है, ध्यान में रखना है कि यहाँ पर जो है वो आपको प्रतिलिपियां यानी फोटोकॉपी जिस पर आपके खुद के स्वयं हस्ताक्षर, खुद के साइन होंगे, केवल वही लगानी है।
अब यहाँ पर जो है वो उम्र का जो प्रमाण पत्र है, सबसे पहले मैं आपको जो है वो ये चीज़ बता दूँ कि टेंथ की मार्कशीट में जो भी आपके लिखा हुआ है वही मान्य होगी, ठीक है। टेंथ की मार्कशीट में जो आपकी लिखी हुई है उसी को जो है बिल्कुल सही माना जाता है। और आगे की जो आपने पढ़ाई की है वहाँ पर जो भी उम्र है, डेट ऑफ बर्थ जो भी लिखी हुई है उसको आप नहीं भरेंगे। यहाँ पर आप आवेदन पत्र में केवल हाई स्कूल में जो आपकी दे रखी है वही आपको भरनी है, ठीक है। यदि कोई किसी की मिस्टेक हो गई है आप उसको भर दें और साथ में जो है वो एफिडेविट जरूर लगा दें, ठीक है, कि मेरी जो है वो टेंथ की मार्कशीट में ये जो है डेट ऑफ बर्थ जो है वह इस तरीके से गलत हो गई है, ये लिखी हुई है और इसको मैं आगे जाके सुधरवा लूँगा, ठीक है। तो एफिडेविट लग जाएगा, लेकिन आपको टेंथ की मार्कशीट से ही भरना है। और आयु संबंधी जो भी आप लोगों को छूट मिलती है आपकी कैटेगरी वाइज, तो आप उसका जो है प्रमाण पत्र जरूर उसके साथ लगाएंगे, ठीक है। आप लोग जो है वो एक एक लाइन को पढ़ेंगे। अगर मैं जो है वो यहाँ लाइन छोड़ भी देती हूँ तो आप लोग वीडियो को पॉज करके पढ़ेंगे कि, कि देखिए यहाँ पर कि यदि किसी पद में महिला वर्ग के लिए रिक्ति नहीं है और उसे केवल उस पद वर्ग के लिए निर्धारित सामान्य छूट ही प्रदान की जाएगी, अर्थात तो उसे उस वर्ग में पुरुष को दे छूट के अनुरूप ही छूट दी जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर जिस कैटेगरी में जो है वैकेंसी ही नहीं है, यानी उसमें जो है वो पद ही नहीं है, तो महिला वर्ग के लिए अगर रिक्ति नहीं है उसमें, तो उसे जो जनरल में पुरुषों की जो एज है वही जो है वो महिला की एज भी मानी जाएगी, ठीक है। तो वहाँ पर कोई भी छूट नहीं मिलेगी, ये ध्यान में रखना है। फिर जाति प्रमाण पत्र देखिए, यहाँ पर जो आवेदक rajasthan की किसी आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के हों, उन्हें चाहिए कि वे उसके प्रमाण स्वरूप निर्धारित प्रपत्र में निम्न अधिकारियों में से किसी एक अधिकारी द्वारा प्रदत्त प्रमाण पत्र प्रस्तुत करें, जो कि आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम दिनांक के पूर्व और नवीनतम जारी हो। आवेदन पत्र की प्राप्ति की अंतिम दिनांक यानी कि 30 जून तक का आपका जारी होना चाहिए, अन्यथा अभ्यर्थियों को वर्ग विशेष का लाभ प्राप्त नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इनके जो है मांगे गए हैं साइन की, इनके द्वारा जो भी यहाँ पर वन से लेकर फाइव तक आपको कॉलम दिए गए हैं, इन अधिकारियों के द्वारा जो है प्रदत्त प्रमाण पत्र ही प्रस्तुत करें, ठीक है। तो ध्यान देना है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, ठीक है, डिप्टी कमिश्नर जो भी यहाँ पर दिए हुए हैं, revenue officer not below the rank of tehsildar, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है वो आप बिल्कुल ध्यान से जो है वो पढ़ लें कि जो है हमारे जो भी डॉक्यूमेंट हैं जो हमें छूट दे रहे हैं तो इनके द्वारा जो है होने चाहिए प्रदत्त, ठीक है, इनको ही प्रस्तुत करना है।
और यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण बात एक क्या है कि कंफ्यूजन रहता है उन लड़कियों के बारे में जिनको आरक्षण का लाभ चाहिए होता है और जो शादीशुदा हैं। तो यहाँ पर आप नोट में ध्यान दें, सभी आरक्षित वर्ग की विवाहित महिला अभ्यर्थी को भी उनके पिता के नाम से जारी जाति प्रमाण पत्र विस्तृत आवेदन पत्र के साथ प्रस्तुत करना आवश्यक है, अन्यथा उसे इस वर्ग का लाभ दे नहीं होगा। पति के नाम से जारी जाति प्रमाण पत्र मान्य नहीं है। जो आवेदक अन्य पिछड़ा वर्ग के हैं तो उक्त अनुसार सक्षम अधिकारी, यानी कि यहाँ पर जो भी आपके दिए हुए हैं इन अधिकारियों के द्वारा जारी प्रमाण पत्र जो है सुनिश्चित कर लें। निवास स्थान क्रीमीलेयर नॉन क्रीमीलेयर की प्रविष्टियां निर्धारित प्रपत्र पर सही सही और पूरी भरनी है, ठीक है न, और क्रीमीलेयर के अभ्यर्थी जो है इनको आरक्षण का लाभ दे नहीं है, ठीक है। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए जो प्रमाण पत्र जो है वो बिल्कुल नया होना चाहिए, 30 जून से पहले का बता रहे हैं। प्रमाण पत्र नियमानुसार माता पिता की आय के आधार पर विवाहित महिला अभ्यर्थी को भी माता पिता की आय के आधार पर सक्षम अधिकारी द्वारा rajasthan राज्य सरकार द्वारा निर्धारित प्रपत्र जारी किया हो। अब यहाँ पर ये जो है वो बार बार ये चीज़ तो लिख देते हैं कि विवाहित महिला अभ्यर्थी जो है उसके माता पिता की आय के आधार पर होना चाहिए, लेकिन जो शादी हो जाती है तो उसका मूल निवास जो है वह उसके पति के नाम से ही बनता है, ठीक है। उसके बाद माता पिता की आय के आधार पर जो है यहाँ पर प्रपत्र मांगा गया है। तो यहाँ थोड़ा सा मुझे भी जो है वो कंफ्यूजन रहता है कि वह महिला जो है जो कि अपने पिता का घर जो है वह छोड़ के आ चुकी है, अब जो है वह उसका ससुराल ही सब कुछ है, वहीं उसके डॉक्यूमेंट सभी बन चुके हैं। तो ऐसे में अगर वह ईडब्ल्यूएस का प्रमाण पत्र बनवाती भी है तो पिता के यहाँ से जो है वो मूल निवास भी चाहिए, ठीक है। तो ये कैसे जो है यहाँ पर सही है ये मुझे भी नहीं पता है, ठीक है। तो आप लोग यदि बनवा रहे हैं तो यहाँ पर बहुत सावधानी से जो है वो चीज़ करेंगे। विशेष योग्य प्रमाण पत्र, तो यहाँ विशेष योग्य जो डिसेबल्ड पर्सन हैं तो उनके प्रमाण पत्र की बात की गई है कि यहाँ पर rajasthan सरकार द्वारा rajasthan सरकार द्वारा प्राधिकृत चिकित्सा अधिकारी द्वारा प्रदत्त 40% या इससे अधिक विशेष योग्य का प्रमाण पत्र संलग्न कर अवश्य भेजें, ठीक है। तो ये पूरा कॉलम जो है वो आपको ध्यान से पढ़ लेना है। जो भी दृष्टिबाधित हैं, मूक बधिर हैं, L D C P M I M D, ठीक है, तो उनको इस तरीके से जो है इस श्रेणी में रखा जाएगा। विवाह संबंधी प्रमाण पत्र, आप यदि विवाहित हैं तो सक्षम अधिकारी द्वारा जो है वो जारी विवाह पंजीयन प्रमाण पत्र संलग्न करें। यदि तलाकशुदा हैं तो भी इस संबंध में जो है वो प्रस्तुत करना है। अब क्या हुआ है कि reet का जो है वो कई लड़कियों ने जो है या बॉय भी हो सकते हैं, उन्होंने एग्ज़ाम दिया और reet के एग्ज़ाम से पहले जो है वह अविवाहित थे, लेकिन बाद में उनका विवाह हुआ। तो यहाँ पर आप जो आवेदन पत्र भरेंगे उससे पहले जो है वो आप लोग जिस भी कंडीशन में हैं यहाँ पर वो चीज़ भरी जाएगी। यदि आपका विवाह हो गया है तो आप विवाह पंजीयन प्रमाण पत्र जो है इसमें लगाएं, यदि नहीं हो पाया है, ठीक है, तो नहीं लगाएं, ठीक है। ये चीज़ जो है यहाँ पर है।
यदि आवेदक का विवाह rajasthan राज्य के बाहर संपन्न होने के कारण पंजीकृत नहीं हुआ है या अनिवार्य विवाह पंजीयन लागू होने से पूर्व संपन्न होने के कारण पंजीकरण से छूट चाहता है, तब भी वह इस हेतु पूर्ण विवरण सहित अपना शपथ पत्र जो है प्रस्तुत करे। ठीक है, अब यहाँ पर क्या है कि आवेदक की जो है वो शादी हो गई है अभी, ठीक है, लेकिन जो है किसी कारणवश अभी जो है उसका नहीं बन पाया है और rajasthan rajasthan से बाहर हुई है शादी, ऐसी कंडीशन में इन्होंने क्या कह दिया है कि शपथ पत्र लगाना है आपको। तो ये पूरा जो है वो बारह पेजों का है, ठीक है। तो बारह पेजों में आपको एक एक ऐसे नहीं, अभी तक जो हमने पढ़ा है उसे बहुत ध्यान से पढ़ना है। अब यहाँ पर वीडियो को पॉज कर लें आप और जो भी लाइन रह गई है मेरे द्वारा उनको आपको पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है, चाहे वो आपकी काम की हो या ना हो, आपको एक बार तो इनको रीड कर ही लेना है। देखो, यदि कोई आवेदक जो है वो जानबूझकर असत्य बात लिखेगा या कोई तथ्यपूर्ण बात छिपाएगा तो उसे अपात्र घोषित कर दिया जाएगा। यदि राज्य सेवा में है तो सेवा से अलग भी हो सकता है, ठीक है। तो कड़ी कार्रवाई भी हो सकती है, आपका जो है वो जीवन खराब भी हो सकता है। तो इन सब का बचने का केवल एक ही तरीका है, आप लोग बिल्कुल फेयर तरीके से एग्ज़ाम दे के आए हो, मार्क्स आपके बहुत अच्छे आए हैं, ठीक है, और अब जो है वो आप बिल्कुल जॉब के लिए बिल्कुल रेडी हैं। तो अब जो अंतिम समय में जो दिशा निर्देश हैं उनको भी आप पढ़ लें अच्छे से, ठीक है, इसमें कोई बुराई नहीं है, एक एक लाइन अच्छे से पढ़ें, थोड़ा टाइम लगेगा और तीस जून जो है वो अभी काफ़ी दूर है, आराम से करें आप। और अगर कोई प्रमाण पत्र जो है वो आपका देखिए नहीं बन पाया है, अगर नहीं बन पाया है और वह बनने को आपने दे दिया है, ऐसी कंडीशन में आपका जो है क्या लग जाएगा, एफिडेविट लग जाएगा, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। वहाँ पर आप लिख सकते हैं जो भी कंडीशन है कि हमने जो है वह दे दिया है बनने को, लेकिन जो है वो अभी तक हमारे पास नहीं पहुँचा है, तो ऐसी कंडीशन में हम जो है ये लगा रहे हैं एफिडेविट, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये आपका जो है विस्तृत आवेदन सह परिनिरीक्षा प्रपत्र है, ठीक है। आवेदक का हस्ताक्षर युक्त नवीनतम फोटो लगेगी। यहाँ पर जो है आप रोल नंबर भरेंगे, आवेदन पत्र क्रमांक भरेंगे, तो ये तो आप जो है वो डाउनलोड कर लेंगे आराम से, ठीक है, और ऑनलाइन ही भरा जाएगा। जो जो जानकारी है उनको आप एक एक करके जो है वो भरेंगे अच्छे से। तो अभी जो है कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही है, तो अभी आप रहने दें, एक या दो दिन का वेट कर लें, तब तक आप जो है इनको अच्छे से पढ़ लें। यहाँ पर जो है जो भी ये बताया गया था कि कॉलम जो है वो छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि matric, high school, secondary, higher secondary, ठीक है, बीए, बीएससी या फिर ये जो है एमए वाला, कईयों ने एमए नहीं की होती है तो ये वाला जो है वो आप छोड़ सकते हैं। उसका डिप्लोमा या अन्य उपाधि वाला, ये दो कॉलम जो है वो आपके छूट सकते हैं कई बच्चों के, जैसे जिसने बीएसटीसी की है तो उसका ये कॉलम जो है और ये अन्य कोई उपाधि वाला, ठीक है, तो यहाँ पर अन्य कोई उपाधि यानी कोई कंप्यूटर डिप्लोमा वगैरह भी किया है आपने तो यहाँ फिल कर सकते हैं, ठीक है, तो फिल करें।
उसके बाद अगर कोई एक्सपीरियंस प्रमाण पत्र है तो भी आप भर सकते हैं। यहाँ पर हर चीज़ जो है वो एक एक लाइन जो है वो पढ़ेंगे आप और यहाँ लगाएंगे। अब देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया था कि कौन-कौन से प्रमाण पत्र जो हैं वो आपको तैयार कर लेने हैं। सबसे पहले तो अंक पत्र यानी मार्कशीट आपकी टेंथ की, ट्वेल्थ की, ठीक है, उपाधि, उपाधि या प्रमाण पत्र, प्रमाण पत्र जो है वह भी आपका लगेगा। उसके बाद टेंथ का हो गया, ठीक है, यहाँ पर जो है वो टेंथ का आ जाएगा। उसके बाद ट्वेल्थ का आ जाएगा, फिर बीए ग्रेजुएशन का आ जाएगा, ग्रेजुएशन की प्रमाण पत्र लगानी है, फिर एमए का आ जाएगा, एमए का प्रमाण पत्र लगाना है। उसके बाद जो है डिप्लोमा, ठीक है, डिप्लोमा लगाना है, डिप्लोमा या डिग्री, ठीक है, किसी का जो है वो होता है जैसे कि एक साल का डिप्लोमा होता है वह डिप्लोमा लगाएंगे, जिसकी डिग्री है वह डिग्री लगाएंगे। और जैसे आपने बीएड किया है तो बीएड की लगाएंगे, बीएड का जो है प्रमाण पत्र लगाएंगे। यहाँ पर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो वह लगाना है आपको, मूल निवास भी लगाना है प्रत्येक विद्यार्थी को। आपने यहाँ पर किसी कैटेगरी का जो है फ़ायदा लिया है तो आप यहाँ पर जो है वह लगाएंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर जो भी लिखा गया है इसको ध्यान से पढ़ें, जो मैंने नहीं पढ़ा है उसे आप जो है ध्यान से पढ़ लेंगे वीडियो को पॉज करके। और ये देखिए, जो भी english मीडियम के स्टूडेंट हैं तो वह अपने english मीडियम में भरेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने आपको जो है कंप्लीट जो है दिशा निर्देश का जो जारी किया गया बोर्ड की तरफ से वो मैंने आपको बता दिया है। तो आप ध्यान से जो है इसको पढ़ लेंगे, उसके बाद ही फॉर्म भरेंगे, क्योंकि जब आपके कमेंट आते हैं कि मेरा ये मिस्टेक हो गई, ये मिस्टेक हो गई, ऐसी मिस्टेक जो है वो आप ना करें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ये आपके लिए। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जहां कुछ भी इम्पोर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए तो वो मैं आप लोगों को बताऊंगी। Thank you.